अब तक हम सभी को ये मालूम पड़ चुका है कि मॉस्को में एक टेररिस्ट अटैक होता है, जिस अटैक में लगभग 150 से भी अधिक लोग मारे जाते हैं और कुछ 100 से भी अधिक लोग इसमें घायल होते हैं। जैसे ही मॉस्को पे यह अटैक होता है, उसके कुछ देर के बाद ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे एक पोस्ट किया जाता है, जिस पोस्ट में इस्लामिक स्टेट या जिसको कि नॉर्मली हम ISIS भी कहते हैं, ये लोग बढ़ चढ़कर ये क्लेम करते हैं और कहते हैं कि मॉस्को में जो अटैक किया गया है ये उनके द्वारा ही किया गया है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर में इस्लामिक स्टेट और मॉस्को के बीच में रिलेशन खराब क्यों है। एक बात मैं बहुत ही साफ कर दूं कि किसी भी देश के बीच में रिलेशन को समझना है या किसी भी दो ग्रुप के बीच में रिलेशन को समझना है तो ये टॉपिक अपने आप में ही बहुत बड़ा टॉपिक हो जाता है। और उसके बाद टेररिस्ट अटैक कहीं पे भी हो, चाहे वो मॉस्को में हो या बांग्लादेश में हो या किसी और अन्य देश में हो, हम सभी को उस अटैक को कंडेम करना चाहिए और किसी भी फॉर्म ऑफ वायलेंस को हमें कभी भी सपोर्ट नहीं करना चाहिए। और साथ ही हम जानेंगे इस वीडियो में कि इस्लामिक स्टेट और मॉस्को के बीच में जो रिलेशन खराब है इसके क्या अपने जियोपॉलिटिकल इंपैक्ट हैं और किस तरीके से बीते कुछ सालों में इस्लामिक स्टेट ने रशिया में अलग-अलग जगहों पे अटैक किया है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये वही कॉम्प्लेक्स है जिस कॉम्प्लेक्स में फ्राइडे को कुछ टेररिस्ट घुसते हैं और वो बहुत ही अंधाधुंध तरीके से लोगों के ऊपर अटैक करते हैं, जिसमें कि एज पर मीडिया रिपोर्ट 150 से भी अधिक लोग मारे गए हैं और कुछ 100 से भी अधिक लोग इसमें घायल हुए हैं। अब ये जो अटैक किया गया था, ये अटैक किया गया था फ्राइडे को, और जहां पे ये Crocus City complex है उसके आसपास के एरिया में काफी सारे शॉपिंग मॉल हैं और आर्टिकल्स वगैरह पढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि यूजुअली इस कॉम्प्लेक्स के आसपास फ्राइडे के दिन कॉन्सर्ट्स वगैरह ऑर्गेनाइज किए जाते थे और नॉर्मली जो लोगों का प्रेजेंस होता था वो फ्राइडे के दिन यहाँ पे ज्यादा होता था। उसके बाद फ्राइडे के दिन यहाँ पे एक म्यूजिक बैंड है जिसका नाम पिकनिक है, उनके द्वारा यहाँ पे एक शो रखा गया था और कुछ साढ़े छह हजार से भी अधिक टिकट्स को बेचे गए थे। तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रूफ हम कह लें, जो कि ये बताता है कि अगर किसी भी कॉम्प्लेक्स में एक बार में साढ़े छह हजार लोग अगर आके बैठ सकते हैं तो वो कॉम्प्लेक्स अपने आप में बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स होता है। और उसके बाद जिस तरीके से इनडिस्क्रिमिनेट तरीके से या अंधाधुंध तरीके से टेररिस्ट के द्वारा गोलियां चलाई जाती है, ये साफ बता रहा था उनका इंटेंशन कि वो मैक्सिमम लोगों का कैजुअलिटी करना चाहते थे और एग्जैक्टली कुछ हुआ भी ऐसे ही, क्योंकि फ्राइडे का दिन था और फेमस म्यूजिक बैंड पिकनिक के द्वारा वहां पे शो रखा गया था और उसके अलावा भी यूजुअली फ्राइडे के दिन वहां पे आसपास काफी भीड़ रहता है। तो ये बता रहा है कि जो टेररिस्ट हैं वो काफी वेल कैलकुलेटेड तरीके से अपने अटैक को अंजाम देते हैं और कुछ जो वहाँ पे लोग प्रेजेंट रहते हैं, उनके द्वारा इंटरव्यू दिए जाते हैं, जिस इंटरव्यू में वो लोग ये बताते हैं कि जिस तरीके से इस अटैक को अंजाम दिया गया था, पॉसिबली लोगों को स्टार्टिंग में कुछ समय तो समझ में नहीं आया कि एग्जैक्टली हुआ क्या, और जब उनको ये समझ में आया है कि ये एक टेररिस्ट अटैक है, उसके बाद पॉसिबली वो लोग अपने आप को बचाने के लिए इधर उधर भागना शुरू कर दिए। जैसे ही लोकल अथॉरिटी को इस अटैक के बारे में मालूम पड़ता है, वैसे ही एंबुलेंस की गाड़ियाँ और जो स्पेशल फोर्सेस होते हैं उनको डिस्पैच किया जाता है। और साथ में जो गवर्नमेंट है वो ये कहते हैं कि अगर किसी भी बच्चे का पेरेंट्स अगर इस अटैक में मारे गए होंगे तो उनके बच्चों को मंथली जो कॉम्पनसेशन है या नॉर्मली हम कह लें कि सरकार के द्वारा मंथली पैसे भेजे जाएँगे ताकि वो बच्चा अपने परवरिश को कर सके और उनका जो एक बेसिक बेयर मिनिमम खर्च है उसको वो सरकार के द्वारा जो पैसे मिलेंगे उससे वो उस खर्चे को मैनेज कर सकें। अब जैसे ही ये अटैक होता है उसके कुछ देर के बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म टेलीग्राम पे एक न्यूज एजेंसी जिसका नाम है अमाक न्यूज एजेंसी, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि ये ISIS के द्वारा अफिलिएटेड है, वो लोग वहाँ पे पोस्ट करके क्लेम करते हैं और ये दावा करते हैं, ये एग्जैक्टली वही फोटो है जहाँ पे ये क्लेम किया जा रहा है कि जो मॉस्को में अटैक हुआ है वो अटैक इनके द्वारा ही या इनके ग्रुप के द्वारा ही किया गया है। लेकिन जो एक्चुअल फोटो है उस फोटो में भी किसी भी जो अटैकर है उसका फो उसका जो चेहरा है वो विजिबल नहीं है। और इसी पोस्ट में ये भी कहा गया है कि जो इस्लामिक स्टेट के द्वारा अटैक किया गया है ये खास करके उन लोगों के ऊपर अटैक किया गया है टारगेटेड तरीके से जो इस्लाम रिलीजन से नहीं है। और इनका ये भी क्लेम है कि ये जो काम कर रहे हैं ये इस्लाम के लिए कर रहे हैं, ये अल्लाह के लिए कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा ये मेरे शब्द नहीं है और जो इन्फॉर्मेशन मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ ये ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में है, इसको जाके आप खुद भी वेरीफाई कर सकते हैं। अब ये जैसे ही अटैक होता है उसके कुछ देर के बाद ही यूएस के जो सिक्योरिटी काउंसिल के स्पोक्स पर्सन होते हैं वो मीडिया को आके ब्रीफ करते हैं और उनके द्वारा ये कहा जाता है कि वो रशियन अथॉरिटीज को पिछले महीने ही एक पॉसिबल अटैक के बारे में वो बता दिए थे। और पॉसिबली जो ISIS के द्वारा अटैक किया गया है मॉस्को में, उसके पीछे का एक और बहुत बड़ा वजह है चेचन्या का। अब ये चेचन्या का मामला क्या है इसके बारे में हम बात करते हैं। हालाँकि अगर आप चेचन्या और रशिया या यूएसएसआर के रिलेशन को अगर आप देखेंगे तो ये भी एक अपने आप में एक बहुत ही लंबा चौड़ा इतिहास है। तो साल था 1958 जब चेचन्या को रशिया के द्वारा उसको कैप्चर कर लिया जाता है। चेचन्या ऑल टुगेदर एक डिफरेंट एरिया था जिसको कि 1958 में कैप्चर किया जाता है। अब क्योंकि कोई भी देश या कोई भी एरिया कभी भी किसी के अंडर कंट्रोल होके नहीं रहना चाहता है और खास करके जब उसको ये मालूम पड़ता है कि उन लोगों को रिसेंटली कैप्चर किया गया है, तो उसके बाद से ही कह सकते हैं कि 1858 के आसपास से ही ऑन एंड ऑफ तरीके से चेचन्या और जो मेन रशिया या यूएसएसआर है, उनके बीच में समय दर समय वायलेंट क्लैशेस होते रहे और चेचन्या हर वक्त ये क्लेम करता रहा कि वो रशिया से अलग होना चाहता है। अब चेचन्या में जो मेजोरिटी ऑफ लोग हैं, अप्रोक्सीमेटली हम कह ले क्लोज टू 95% लोग, ये लोग इस्लाम को फॉलो करते हैं और उसमें भी सुन्नी सेक्ट को फॉलो करते हैं। और उसके बाद आईएसआईएस में भी जो लोग हैं वो भी इस्लाम को फॉलो करते हैं और वो भी सुन्नी सेक्ट को फॉलो करते हैं। और बहुत बार ऐसे मीडिया रिपोर्ट आए हैं जिनके द्वारा ये कहा जाता है कि जो भी लोग चेचन्या में रहते हैं वो अगर रशिया के खिलाफ अगर कुछ भी कहते हैं तो उनके ऊपर बहुत ही ब्रूटल तरीके से अटैक किया जाता है। और ये जो ब्रूटल तरीके से जो सप्रेशन है ये भी काफी लंबे सालों से चलता हुआ आ रहा है। उसके बाद साल 2003 में एक रेफरेंडम को अप्रूव किया जाता है और जहां पे ये डिक्लेयर कर दिया जाता है ऑफिशियली कि, कि चेचन्या एक रशिया का हिस्सा यानी कि रशियन फेडरेशन का वो हिस्सा है। और उसके बाद इनका नाम रमजान है, इनको चेचन्या का प्रेसिडेंट बना दिया जाता है और इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के काफी क्लोज हैं। और उसके बाद लगभग कुछ 2014-15 के आसपास से इस्लामिक स्टेट का फॉर्मेशन होता है, क्योंकि इस्लामिक स्टेट में जो लोग हैं या जो उनके आइडियोलॉजी है और उनके द्वारा भी यही कहा जाता है कि वो पूरे दुनिया में इस्लाम की हुकूमत को वो इस्टेब्लिश करना चाहते हैं। और उसके बाद चेचन्या में जो लोग रह रहे हैं वो भी मुस्लिम हैं और वो भी सुन्नी सेक्ट को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे जो आईसिस का सपोर्ट है चेचन्या को, वो एज एन ब्रदरहुड टाइप का उनका सपोर्ट है। लेकिन एज पर एक्सपर्ट्स उनका मानना यह है कि ऐसे जो भी ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वो धर्म का इस्तेमाल करते हैं ताकि जो कि सेम धर्म के फॉलोअर्स हों उनको साथ लाया जाए, ताकि अपना जो ग्रुप है उसको मजबूत किया जाए। तो जब से इस्लामिक स्टेट का फॉर्मेशन होता है 2014-15 के आसपास से, तब से इस्लामिक स्टेट के टारगेट में रशिया आ जाता है। उसके बाद क्या होता है कि 2010-11 के आसपास से अरब स्प्रिंग होता है, जहां पे खास करके आपके लीबिया में, इजिप्ट में, यमन में, इन सब एरियाज में जो कॉमन सिविलियन होते हैं वो अपने ही सरकार के खिलाफ आवाज उठाते हैं। और ये अरब स्प्रिंग इतना स्ट्रांग होता है कि बहुत सारे देशों का जो सत्ता होता है वो चला जाता है। तो इन सब देशों में कंप्लीट तरीके का एक वैक्यूम क्रिएट हो जाता है। मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में एक चीज तो कॉमन है कि इनके पास ऑयल काफी है, तो कहीं ना कहीं ये जो पूरा वॉर था उसमें धर्म भी था, पॉलिटिक्स भी था, अपने आप को ग्लोबल सुपर पावर दिखाने का भी होड़ था और अलग-अलग देशों में अपने ग्रुप्स को क्रिएट करने का भी होड़ था। तो उसी में से एक देश है सीरिया, जहां पे बशर अल असद की सरकार रहती है, जिनको कि सपोर्ट किया जाता है व्लादिमीर पुतिन के द्वारा। और वैसे ये बशर अल असद मुस्लिम है, लेकिन ये एग्जैक्टली शिया भी नहीं है और सुन्नी भी नहीं है। और जो इस्लामिक स्टेट वाले थे वो कोशिश कर रहे थे कि कंप्लीट तरीके से इस्लाम का भी जो सुन्नी सेक्ट है उसको यहाँ पे इंसर्ट किया जाए। इसीलिए भी व्लादिमीर पुतिन बशर अल असद को सपोर्ट करते हैं और बशर अल असद को सपोर्ट करना आईसिस को ये गवारा नहीं गुजरता है। तो ऐसे छोटे बड़े बहुत सारे इंसिडेंट्स हुए हैं जिस इंसिडेंट के कारण रशिया जो है वो आईसिस के टारगेट में आ गया है। उसके बाद क्या होता है कि जब से यानी कि 2021 से अफगानिस्तान में जब से तालिबान की हुकूमत आई है, तब से Russia ये कोशिश कर रहा है कि तालिबान के साथ अपने रिलेशन को अच्छा किया जाए और अफगानिस्तान में ये देखा गया है कि तालिबान और आईसिस के बीच में जो रिलेशन है वो काफी खराब है। वो इतने खराब हैं कि जब भी मौका मिलता है तालिबान को आईसिस के ऊपर अटैक करने का, या जब भी उनको ये मालूम पड़ता है कि इस पॉसिबल एरिया में आईसिस के सपोर्टर हैं तो वहां पे वो अटैक करते हैं। और जब भी आईसिस वाले को कोई मौका मिलता है तालिबान वाले के ऊपर अटैक करने का, तो वो लोग भी कोई मौका को नहीं छोड़ते हैं। तो इन अ वे अगर हम ये समझना चाहें तो यहाँ पे भी अपने आप को अलग-अलग देशों में अपने ग्रुप्स या अपने फेवरेबल ग्रुप्स बनाने का प्रयास किया जा रहा है और तकरीबन सभी ग्रुप्स अपने अपने हिसाब से धर्म को, पॉलिटिक्स को, रिसोर्स को यूज कर रहे हैं और एज अ रिजल्ट ये हो रहा है कि जो कॉमन सिविलियंस हैं उनकी जान जा रही है। इसके साथ मैं एक बात और भी बहुत स्पष्ट कर दूं कि ये सब टॉपिक अपने आप में बहुत ही कॉम्प्लेक्स टॉपिक होता है। आप कभी भी किसी का एक वीडियो सुन के कभी भी कोई कंक्लूजन ड्रॉ ना करें जब तक कि आप मल्टीपल आर्टिकल्स ना पढ़ें। और टॉपिक जितना मुश्किल होता है और उन सब मुश्किल टॉपिक को जितना बार आप खुद से पढ़ते हैं उतना ही ज्यादा अच्छा क्लैरिटी डेवलप होता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.